आगरा के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। सी न्यूज चैनल के यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
शनिवार को सुबह से हुई बारिश ने मारुति स्टेट फेस वन में कई सालों से बदहाल पड़ी सड़कों की हालत और खराब कर दी, जिससे स्थानीय लोग बेहद परेशान हैं। लोगों का कहना है कि ये सड़क कई सालों से बदहाल स्थिति में है, बावजूद इसके कोई जनप्रतिनिधि बीते कई सालों से यहाँ की सुध लेने नहीं आया।
तस्वीरों में आप जो नज़ारा देख रहे हैं, यह नज़ारा ताजनगरी के सबसे पौश इलाके मारुति स्टेट फेस वन का है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि यहाँ की सड़कें आज भी किस तरह बदहाल हालत से गुजर रही हैं। बारिश में तो यहाँ के हालात आप देख ही सकते हैं किस तरह बद से बदतर हो जाते हैं। स्थानीय लोगों का कहना है कि बारिश में यहाँ के लोगों को नर्क जैसे जीवन से गुजरना पड़ता है। ना तो यहाँ बारिश में कोई बुजुर्ग बाहर निकल सकता है, ना ही बच्चे। लोगों का कहना है कि बरसात में वाहनों की आवाजाही के चलते सड़क की मिट्टी जमीन में धंस जाती है, जिससे कई बार छोटे बड़े हादसे भी हो चुके हैं, जिसमें कई बच्चे और बुजुर्ग चोटिल भी हो चुके हैं। मामले को लेकर कई बार जनप्रतिनिधियों से संपर्क साधा गया है। नगर निगम में भी कई बार शिकायत की गई है, लेकिन कोई भी यहाँ के लोगों की समस्या सुनने को तैयार नहीं है।
यहाँ की स्थिति जो है बहुत ज़्यादा दयनीय है। मुझको करीब यहाँ बत्तीस साल हो गए रहते हुए और बत्तीस साल में कितनी सरकारें आई और कितनी चली गई, लेकिन इस सड़क का उद्धार आज तक नहीं हो पाया। इससे ज़्यादा दयनीय स्थिति आगरा में हो नहीं सकती है। ऐसा लगता है किसी गांव देहात में रह रहे हैं, पैदल चलना मुश्किल है, टू व्हीलर से गिर जाते हैं, बच्चे साइकिल नहीं चला सकते हैं। और हमने कितने ही विधायक और उन सबसे संपर्क करने की कोशिश की, लेकिन आज तक किसी प्रकार की कोई सुनवाई हमारी नहीं होती है। हमें नहीं लगता कि
अभी बारिश हुई है, बारिश के बाद क्या स्थिति है?
बारिश की बात यह है कि यहाँ एक आध स्कूटर वाले गिर गए, साइकिल वाले गिर गए और हम लोग पैदल नहीं निकल सकते हैं। आप स्वयं इसको देख सकते हैं कि हम पैदल कहाँ से निकलें और कहाँ से अपने स्कूटर को लेके निकलें।
तो क्या लग रहा है सब?
मैं दो साल पहले आया था यहाँ पे पुणे से और जब से आया हूँ तब से यही हालत देख रहा हूँ यहाँ पे इस सड़क की। कभी पाइपलाइन बिछाने के नाम पे, कभी तार बिछाने के नाम पे, कभी किसी लिए ये सड़क खुदती रहती है और खुदने के बाद आज तक तो ये बनी नहीं है दो साल में। उसके बाद में अभी चार दिन पहले गाड़ी फंस गई तो मज़दूरों को बुला के निकलवानी पड़ी ये गाड़ी। और ऐसे में क्या करें? हम खुद भी गाड़ी लेके आते हैं, हमें यही डर है कि अगर किसी दिन धंस गई हम क्या करेंगे? अब खुद से तो हम निकाल भी नहीं सकते।
फिलहाल क्षेत्र में फैली अव्यवस्थाओं को लेकर स्थानीय लोगों में खासा नाराजगी है। लोगों का कहना है कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास जीतने का दावा करने वाली सरकार के जनप्रतिनिधियों को इस ओर भी ध्यान देने की आवश्यकता है।
यहाँ की मैं मारुति फर्स्ट स्टेट में रहती हूँ, मारुति स्टेट फर्स्ट में। यहाँ की स्थिति बहुत ही दयनीय है, चलने में ही डर लगता है। ऐसा लग रहा है जैसे किसी गांव में ही रहते, गांव में रह रहे, कोई भी आ रहा है मेहमान और कोई भी आ रहे हैं।
क्या ये आपका एरिया नगर निगम में आता है?
जी हाँ, देते हैं, बिल्कुल देते हैं।
हाउस टैक्स देते हैं आप?
तो कब से हाउस टैक्स देते आ रहे हैं आप?
शुरू से ही देते आ रहे हैं हम यहाँ से अठारह साल हो गए हमें यहाँ भी आते हुए, शुरू से ही देते हुए आ रहे हैं।
यहाँ के लोगों का कहना है कि वह पिछले कई सालों से नगर निगम का टैक्स भी लगातार जमा कर रहे हैं, बावजूद इसके उन्हें किसी प्रकार की कोई सुविधा नहीं मिल पा रही है। काफी परेशान और निराश हैं। सी न्यूज़ के लिए अनिल कुमार सिंह की रिपोर्ट।